आज का प्रेरक प्रसंग, बरगद का पेड़। किसी गाँव में बरगद का एक पेड़ बहुत वर्षों से खड़ा था। गाँव के सभी लोग उसकी छाया में बैठते थे। गाँव की महिलाएँ त्योहारों पर उस वृक्ष की पूजा किया करती थी। ऐसे ही समय बीतता गया और कई वर्षों बाद वृक्ष सूखने लगा। उसकी शाखाएँ टूटकर गिरने लगी और उसकी जड़ें भी अब कमज़ोर हो चुकी थी। गाँव वालों ने विचार किया कि अब इस पेड़ को काट दिया जाए और इसकी लकड़ियों से गृहहीन लोगों के लिए झोपड़ियों का निर्माण किया जाए। गाँव वालों को आरी, कुल्हाड़ी लाते देख बरगद के पास खड़ा एक वृक्ष बोला, दादा, आपको इन लोगों की प्रवृत्तियों पर जरा भी क्रोध नहीं आता? ये कैसे स्वार्थी लोग हैं? जब इन्हें आपकी आवश्यकता थी तब वे आपकी पूजा किया करते थे, लेकिन आज आपको टूटते हुए देखकर काटने चले। बूढ़े बरगद ने जवाब दिया, नहीं बेटे, मैं तो यह सोचकर बहुत प्रसन्न हूँ कि मरने के बाद में मैं आज किसी के काम आ सकूँगा। शिक्षा। परोपकारी व्यक्ति सदा दूसरों के प्रति करुणा भाव रखते हैं तथा उनकी खुशी और उनके सुख में अपना सुख समझते हैं।